नमस्कार दोस्तों, स्कूल एकेडमी में आपका एक बार फिर से स्वागत है। चलिए हम चलते हैं टॉपिक पर और देखते हैं नगर एवं व्यापार के बारे में। सबसे पहले देखते हैं नए नगरों के बारे में। आइए उन नगरों की बात करें जिनका विकास लगभग छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में उपमहाद्वीप के विभिन्न क्षेत्रों में हुआ। जैसा कि हमने पढ़ा है, इनमें से अधिकांश नगर महाजनपदों की राजधानियां थे। प्रायः सभी नगर संचार मार्गों के किनारे बसे थे। पाटलिपुत्र जैसे कुछ नगर नदी मार्ग के किनारे बसे थे। उज्जैनी जैसे अन्य नगर भूतल मार्गों के किनारे बसे थे। इसके अलावा पुहार जैसे नगर समुद्र तट पर थे, जहां से समुद्री मार्ग प्रारंभ हुए। मथुरा जैसे अनेक शहर व्यावसायिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक गतिविधियों के जीवंत केंद्र थे। चलिए अब जानते हैं नगरों की जनसंख्या के बारे में और सबसे पहले देखते हैं संभ्रांत वर्ग और शिल्पकारों के बारे में। हमने पढ़ा है कि शासक वर्ग और राजा किलेबंद नगरों में रहते थे। यद्यपि इनमें से अधिकांश स्थलों पर व्यापक रूप से खुदाई करना संभव नहीं है, क्योंकि आज भी इन क्षेत्रों में लोग रहते हैं, लेकिन फिर भी यहाँ से विभिन्न प्रकार के पुरावशेष प्राप्त हुए हैं। इनमें उत्कृष्ट श्रेणी के मिट्टी के कटोरे और थालियां मिली हैं जिन पर चमकदार कलई चढ़ी है। इन्हें उत्तरी कृष्ण मार्जित पात्र कहा जाता है। संभवतः इनका उपयोग अमीर लोग किया करते होंगे। साथ ही सोने, चांदी, कांस्य, तांबे, हाथी दांत, शीशे जैसे तरह तरह के पदार्थों के बने गहने, उपकरण, हथियार, बर्तन, सीप और पक्की मिट्टी मिली है। द्वितीय शताब्दी ईस्वी पूर्व आते आते हमें कई नगरों में छोटे दानात्मक अभिलेख प्राप्त होते हैं। इनमें दाता के नाम के साथ साथ प्रायः उसके व्यवसाय का भी उल्लेख होता है। इनमें नगरों में रहने वाले धोबी, बुनकर, लिपिक, बढ़ई, कुम्हार, स्वर्णकार, लौहकार, अधिकारी, धार्मिक गुरु, व्यापारी और राजाओं के बारे में विवरण लिखे होते हैं। कभी-कभी उत्पादकों और व्यापारियों के संघ का भी उल्लेख मिलता है, जिन्हें श्रेणी कहा गया है। ये श्रेणियां संभवतः पहले कच्चे माल को खरीदती थी, फिर उनसे सामान तैयार कर बाजार में बेच देती थी। यह संभव है कि शिल्पकारों ने नगर में रहने वाले संभ्रांत लोगों की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए कई प्रकार के लौह उपकरणों का प्रयोग किया हो।
चलिए मानचित्र देख लेते हैं। मानचित्र तीन, इसमें कुछ महत्वपूर्ण राज्य और नगरों को दर्शाया गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं, मथुरा, कन्नौज, वाराणसी, कौशाम्बी, विदिशा, उज्जैनी, भरुकच्छ, वैशाली, पाटलिपुत्र, राजगीर, तक्षशिला जैसे नगरों को दर्शाया गया है। और चलिए हम टॉपिक पे चलते हैं और देखते हैं उपमहाद्वीप और उसके बाहर का व्यापार किस प्रकार से होता था। छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व से ही उपमहाद्वीप में नदी मार्गों और भूमार्गों का मानो जाल बिछ गया था और कई दिशाओं में फैल गया था। मध्य एशिया और उससे भी आगे तक भूमार्ग थे। समुद्र तट पर बने कई बंदरगाहों से जलमार्ग अरब सागर से होते हुए उत्तरी अफ्रीका, पश्चिमी एशिया तक फैल गया और बंगाल की खाड़ी से यह मार्ग चीन और दक्षिण दक्षिण पूर्व एशिया तक फैल गया था। शासकों ने प्रायः इन मार्गों पर नियंत्रण करने की कोशिश की और संभवतः वे इन मार्गों पर व्यापारियों की सुरक्षा के बदले उनसे धन लेते थे। इन मार्गों पर चलने वाले व्यापारियों में पैदल फेरी लगाने वाले व्यापारी तथा बैलगाड़ी और घोड़े खच्चरों जैसे जानवरों के दल के साथ चलने वाले व्यापारी होते थे। साथ ही समुद्री मार्ग से भी लोग यात्रा करते थे, जो खतरनाक तो थी लेकिन बहुत लाभदायक भी होती थी। तमिल भाषा में मफथुअन और प्राकृत में सत्यवाह और सेठी के नाम से प्रसिद्ध सफल व्यापारी बड़े धनी हो जाते थे। नमक, अनाज, कपड़ा, धातु और उससे निर्मित उत्पाद, पत्थर, लकड़ी, जड़ी बूटी जैसे अनेक प्रकार के सामान एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाए जाते थे। रोमन साम्राज्य में काली मिर्च जैसे मसालों तथा कपड़ों व जड़ी बूटियों की भारी मांग थी। इन सभी वस्तुओं को अरब सागर के रास्ते भूमध्य क्षेत्र तक पहुंचाया जाता था। सिक्के और राजा, ये अगला टॉपिक है। व्यापार के लिए सिक्के के प्रचलन से विनिमय कुछ हद तक आसान हो गया था। चांदी और तांबे के आहत सिक्के, जो कि छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व से संबंधित है, सबसे पहले ढाले गए और प्रयोग में आए। पूरे उपमहाद्वीप में खुदाई के दौरान इस प्रकार के सिक्के मिले हैं। मुद्रा शास्त्रियों ने इनका और अन्य सिक्कों का अध्ययन करके उनके वाणिज्यिक प्रयोग के संभावित क्षेत्रों का पता लगाया है।
आहत सिक्के पर बने प्रतीकों को उन विशेष मौर्य वंश जैसे राजवंशों के प्रतीकों से मिलाकर पहचान करने की कोशिश की गई तो पता चला कि इन सिक्कों को राजाओं ने जारी किया था। यह भी संभव है कि व्यापारियों, धनपतियों और नागरिकों ने इस प्रकार के कुछ सिक्के जारी किए हों। शासकों की प्रतिमा और नाम के साथ सबसे पहले सिक्के हिंद यूनानी शासकों ने जारी किए थे, जिन्होंने द्वितीय शताब्दी ईस्वी पूर्व में उपमहाद्वीप के पूर्वोत्तर क्षेत्र पर नियंत्रण स्थापित किया था। सोने के सिक्के सबसे पहले प्रथम शताब्दी ईस्वी में कुषाण राजाओं ने जारी किए थे। इनके आकार और वजन तत्कालीन रोमन सम्राटों तथा ईरान के पार्थियन शासकों द्वारा जारी सिक्कों के बिल्कुल समान थे। उत्तर और मध्य भारत के कई पुरा स्थलों पर ऐसे सिक्के मिले हैं। सोने के सिक्कों के व्यापक प्रयोग से संकेत मिलता है कि बहुमूल्य वस्तुओं और भारी मात्रा में वस्तुओं का विनिमय किया जाता था। इसके अलावा दक्षिण भारत के अनेक पुरास्थलों से बड़ी संख्या में रोमन सिक्के मिले हैं, जिनसे यह स्पष्ट है कि व्यापारिक तंत्र राजनीतिक सीमाओं से बंधा नहीं था। क्योंकि दक्षिण भारत रोमन साम्राज्य के अंतर्गत न होते हुए भी व्यापारिक दृष्टि से रोमन साम्राज्य से संबंधित था। पंजाब और हरियाणा जैसे क्षेत्रों में यौधेय, जो कि प्रथम शताब्दी ईस्वी से संबंधित हैं, कबायली गणराज्यों ने भी सिक्के जारी किए थे। पुराविदों को यौधेय शासकों द्वारा जारी तांबे के सिक्के हजारों की संख्या में मिले हैं, जिनसे यौधेयों की व्यापार में रुचि और सहभागिता परिलक्षित होती है। सोने के सबसे भव्य सिक्कों में से कुछ गुप्त शासकों ने जारी किए। इनके आरंभिक सिक्कों में प्रयुक्त सोना अति उत्तम था। इन सिक्कों के माध्यम से दूर देशों से व्यापार विनिमय करने में आसानी होती थी, जिससे शासकों को भी लाभ होता था। छठी शताब्दी ईस्वी से सोने के सिक्के मिलने कम हो गए। क्या इससे यह संकेत मिलता कि उस काल में कुछ आर्थिक संकट पैदा हो गया था? इतिहासकारों में इसे लेकर मतभेद है। कुछ का कहना है कि रोमन साम्राज्य के पतन के बाद दूरवर्ती व्यापार में कमी आई, जिससे उन राज्यों, समुदायों और क्षेत्रों की संपन्नता पर असर पड़ा जिन्हें दूरवर्ती व्यापार से लाभ मिलता था। अन्य का कहना है कि इस काल में नए नगरों और व्यापार के नवीन तंत्रों का उदय होने लगा था। उनका यह भी कहना है कि यद्यपि इस काल के सोने के सिक्कों का मिलना तो कम हो गया, लेकिन अभिलेखों और ग्रंथों में सिक्के का उल्लेख होता रहा है। क्या इसका अर्थ यह हो सकता है कि सिक्के इसलिए कम मिलते हैं क्योंकि वे प्रचलन में थे और उनका किसी ने संग्रह करके नहीं रखा?
चित्र दो दशमलव सात में आप देख रहे हैं एक आहत सिक्का दिया गया है। इन सिक्कों पर प्रतीकों को आहत कर उन्हें बनाया जाता था। और चित्र दो दशमलव आठ में एक यौधेय सिक्का दिया गया है जो तांबे का है। और चित्र दो दशमलव नौ में एक गुप्त सिक्का दिया गया है। चलिए हम टॉपिक चलते हैं और जानते हैं कुछ मूल बातें जिनके द्वारा ही पुरातत्वविदों और इतिहासकारों ने प्राचीन समय के इतिहास को लिखा। तो सबसे पहले हम देखते हैं अभिलेखों का अर्थ कैसे निकाला जाता है। अभी तक हम अन्य बातों के अलावा अभिलेखों के अंशों के बारे में अध्ययन कर रहे थे, लेकिन इतिहासकारों को यह कैसे ज्ञात होता है कि अभिलेखों पर क्या लिखा है। चित्र दो दशमलव दस में अशोक का एक अभिलेख दिया गया है और चित्र दो दशमलव ग्यारह में अशोक के समय की ब्राह्मी व उसके समानार्थी देवनागरी अक्षर का तुलना किया गया है। देखिए क, च, ढ, द, म और र का ब्राह्मी लिपि के साथ किस प्रकार से तुलना किया गया है। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि ब्राह्मी लिपि का अध्ययन किस प्रकार से किया गया। आधुनिक भारतीय भाषाओं में प्रयुक्त लगभग सभी लिपियों का मूल ब्राह्मी लिपि है। ब्राह्मी लिपि का प्रयोग अशोक के अभिलेखों में किया गया है। अठारहवीं सदी से यूरोपीय विद्वानों ने भारतीय पंडितों की सहायता से आधुनिक बंगाली और देवनागरी लिपि में कई पांडुलिपियों का अध्ययन शुरू किया और उनके अक्षरों की प्राचीन अक्षरों के नमूनों से तुलना शुरू की। आरंभिक अभिलेखों का अध्ययन करने वाले विद्वानों ने कई बार यह अनुमान लगाया कि ये संस्कृत में लिखे हैं, जबकि प्राचीनतम अभिलेख वस्तुतः प्राकृत में थे। फिर कई दशकों बाद अभिलेख वैज्ञानिकों के अथक परिश्रम के बाद जेम्स प्रिंसेप ने अशोककालीन ब्राह्मी लिपि का 1838 ईस्वी में अर्थ निकाल लिया। चलिए अब देखते हैं कि खरोष्ठी लिपि को कैसे पढ़ा गया। पश्चिमोत्तर के अभिलेखों में प्रयुक्त खरोष्ठी लिपि के पढ़े जाने की कहानी अलग है। इस क्षेत्र में शासन करने वाले हिंद यूनानी राजाओं लगभग द्वितीय से प्रथम शताब्दी ईस्वी पूर्व द्वारा बनवाए गए सिक्कों से जानकारी हासिल करने में आसानी। इन सिक्कों में राजाओं के नाम यूनानी और खरोष्ठी में लिखे गए हैं। यूनानी भाषा पढ़ने वाले यूरोपीय विद्वानों ने अक्षरों का मेल किया। उदाहरण के तौर पर दोनों लिपियों में अपोलोडोटस नाम लिखने में एक ही प्रतीक, मान लीजिए अप्रयुक्त किया गया। चूँकि प्रिंसेप ने खरोष्ठी लिपि में लिखे अभिलेखों की भाषा की पहचान प्राकृत के रूप में की थी, इसलिए लंबे अभिलेखों को पढ़ना सरल हो गया।
चलिए अब देखते हैं कि अभिलेखों से प्राप्त ऐतिहासिक साक्ष्य क्या-क्या थे। इतिहासकारों एवं अभिलेख शास्त्रियों के काम करने के तरीकों का पता लगाने के लिए आइए अशोक के दो अभिलेखों को ध्यान से पढ़ें। एक अभिलेख है स्रोत दस और एक अभिलेख है स्रोत ग्यारह। सबसे पहले हम स्रोतों को पढ़ लेते हैं, फिर हम टॉपिक पे चलते हैं। स्रोत दस में राजा के आदेश। राजन देवनापीय पियदस्सी यह कहते हैं, अतीत में मसलों को निपटाने और नियमित रूप से सूचना एकत्र करने की व्यवस्थाएं नहीं थी, लेकिन मैंने निम्नलिखित व्यवस्था की। लोगों के समाचार हम तक प्रतिवेदक सदैव पहुंचाएं, चाहे मैं कहीं भी हूँ, खाना खा रहा हूँ, अंतःपुर में हूँ, विश्राम कक्ष में हूँ, गौशाले में हूँ या फिर पालकी में मुझे ले जाया जा रहा हो अथवा वाटिका में हूँ, मैं लोगों के विषयों का निराकरण हर स्थल पर करूँगा। चलिए अब स्रोत ग्यारह देख लेते हैं। राजा की वेदना। जब देवनापी पियदस्सी ने अपने शासन के आठ वर्ष पूरे किए तो उन्होंने कलिंग पर विजय प्राप्त की। डेढ़ लाख पुरुषों को निष्कासित किया गया, एक लाख मारे गए और इससे भी ज़्यादा की मृत्यु हुई। कलिंग पर शासन स्थापित करने के बाद देवनापीय धम्म के गहन अध्ययन, धम्म के स्नेह और धम्म के उपदेश में डूब गए। यही देवनापीय के लिए कलिंग की विजय का पश्चाताप है। देवनापीय के लिए यह बहुत वेदनादायी और निंदनीय है कि जब कोई किसी राज्य पर विजय प्राप्त करता है तो पराजित राज्य का हनन होता है, वहाँ लोग मारे जाते हैं, निष्कासित किए जाते हैं। चलिए अब टॉपिक पे चलते हैं और चीज़ों को अच्छे से समझते हैं। अभिलेखों से प्राप्त ऐतिहासिक साक्ष्य। इतिहासकारों एवं अभिलेख शास्त्रियों के काम करने के तरीकों का पता लगाने के लिए आइए अशोक के दो अभिलेखों को ध्यान से पढ़ें। दोस्तों, आपने अभिलेखों को ध्यान से पढ़ लिया है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ध्यान देने योग्य बात है कि अभिलेख स्रोत दस में शासक अशोक का नाम नहीं लिखा है। उसमें अशोक द्वारा अपनाई गई उपाधियों का प्रयोग किया गया है, जैसे देवनापी अर्थात देवताओं का प्रिय और पियदस्सी यानी देखने में सुंदर। अशोक नाम अन्य अभिलेखों में मिलता है जिसमें उनकी उपाधियां भी लिखी हैं। इन अभिलेखों का परीक्षण करने के बाद अभिलेख शास्त्रियों ने पता लगाया कि उनके विषय, शैली, भाषा और पुरालिपि विज्ञान सब में समानता है। अतः वे इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि इन अभिलेखों को एक ही शासक ने बनवाया था।
आपने यह भी देखा होगा कि अशोक ने अपने अभिलेखों में कहा है कि उनसे पहले के शासकों ने रिपोर्ट एकत्र करने की व्यवस्था नहीं की थी। यदि अशोक से पहले के उपमहाद्वीपीय इतिहास पर विचार करें तो क्या आपको लगता है कि अशोक का यह वक्तव्य सही है? इतिहासकारों को बार-बार अभिलेखों में लिखे कथनों का परीक्षण करना पड़ता है ताकि यह पता चल सके जो उनमें लिखा है वह सत्य है, संभव है या फिर अतिशयोक्तिपूर्ण है। क्या आपने ध्यान दिया कि कुछ शब्द ब्रैकेट में लिखे हैं? अभिलेख शास्त्री प्रायः वाक्यों के अर्थ स्पष्ट करने के लिए ऐसा करते हैं। यह बड़े ध्यान से करना पड़ता है जिससे कि लेखक का मूल अर्थ बदल न जाए। इतिहासकारों को और भी परीक्षण करने पड़ते हैं। यदि राजा के आदेश यातायात मार्गों के किनारे और नगरों के आसपास प्राकृतिक पत्थरों पर उत्कीर्ण थे तो क्या वहां से आने जाने वाले लोग उन्हें पढ़ने के लिए उस स्थान पर रुकते थे? अधिकांश लोग प्रायः पढ़े लिखे नहीं थे। क्या पाटलिपुत्र में प्रयुक्त प्राकृत उपमहाद्वीप में सभी स्थानों पर लोग समझते थे? क्या राजा के आदेशों का पालन किया जाता था? इन प्रश्नों के उत्तर पाना सदैव आसान नहीं है। इनमें से कुछ समस्याओं के प्रमाण हमें अशोक के अभिलेख में मिलते हैं। स्रोत ग्यारह में, जिसकी व्याख्या प्रायः अशोक की वेदना के प्रतिबिंब के रूप में की जाती है। साथ ही यह युद्ध के प्रति उनकी मनोवृत्ति में परिवर्तन को भी दर्शाती है। जैसा कि हम आगे पढ़ेंगे, यदि हम अभिलेख के शाब्दिक अर्थ के परे समझने का प्रयास करते हैं तो परिस्थिति और भी जटिल हो जाती है। यद्यपि अशोक के अभिलेख आधुनिक उड़ीसा से प्राप्त हुए हैं, लेकिन उनकी वेदना को परिलक्षित करने वाला अभिलेख वहां नहीं मिला है। अर्थात यह अभिलेख उस क्षेत्र में नहीं उपलब्ध है जिस पर विजय प्राप्त की गई थी। इसका हम क्या अर्थ लगाएं? क्या राजा की नौ विजय की वेदना उस क्षेत्र के लिए इतनी दर्दनाक थी कि राजा इस मुद्दे पर कुछ कह न सका? जो भी हो, चलिए हम चलते हैं अभिलेख की साक्ष्य की सीमा की, कि अभिलेख पे जो साक्ष्य मिले हैं उनकी क्या सीमाएं होती थी। इस टॉपिक के अंतर्गत हम यही जानेंगे। अब आपको पता चल गया होगा कि अभिलेखों से प्राप्त जानकारी की भी सीमा होती है। कभी-कभी इसकी तकनीकी सीमा होती है। अक्षरों को हल्के ढंग से उत्कीर्ण किया जाता है जिन्हें पढ़ पाना मुश्किल होता है। साथ ही अभिलेख नष्ट भी हो सकते हैं जिनसे अक्षर लुप्त हो जाते हैं। इसके अलावा अभिलेखों के शब्दों के वास्तविक अर्थ के बारे में पूर्ण रूप से ज्ञान हो पाना सदैव सरल नहीं होता, क्योंकि कुछ अर्थ किसी विशेष स्थान या समय से संबंधित होते हैं।
यदि आप अभिलेख के शोध पत्रों को पढ़ें तो पाएंगे कि विद्वान इनके पढ़ने की वैकल्पिक विधियों पर चर्चा करते रहते हैं। यद्यपि कई हजार अभिलेख प्राप्त हुए हैं, लेकिन सभी के अर्थ नहीं निकाले जा सके हैं या प्रकाशित किए गए हैं या उनके अनुवाद किए गए हैं। इनके अतिरिक्त और अनेक अभिलेख रहे होंगे जो कालांतर में सुरक्षित नहीं बचे हैं। इसलिए जो अभिलेख अभी उपलब्ध हैं वह संभवतः कुल अभिलेखों के अंश मात्र हैं। इसके अतिरिक्त एक और मौल मौलिक समस्या है। यह जरूरी नहीं है कि जिसे हम आज राजनीतिक और आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण मानते हैं उन्हें अभिलेखों में अंकित किया ही गया हो। उदाहरण के तौर पर खेती की दैनिक प्रक्रियाएं और रोजमर्रा की जिंदगी के सुख दुख का उल्लेख अभिलेखों में नहीं मिलता है, क्योंकि प्रायः अभिलेख बड़े और विशेष अवसरों का वर्णन करते हैं। इसके अलावा अभिलेख हमेशा उन्हीं व्यक्तियों के विचार व्यक्त करते हैं जो उन्हें बनवाते थे। इसलिए इन अभिलेखों में व्यक्त विचारों की समीक्षा अन्य विचारों के परिप्रेक्ष्य में करनी होगी ताकि अपने अतीत का बेहतर ज्ञान हो सके। अर्थात राजनीतिक और आर्थिक इतिहास का पूर्ण ज्ञान मात्र अभिलेख शास्त्र से ही नहीं मिलता है। साथ ही इतिहासकार प्रायः प्राचीन और अर्वाचीन दोनों प्रकार के प्रमाणों पर आशंका व्यक्त करते हैं। उन्नीसवीं सदी के आखिरी दशकों में और बीसवीं सदी के प्रारंभ में इतिहासकार प्रमुख रूप से राजाओं के इतिहास में रुचि रखते थे। बीसवीं सदी के मध्य से आर्थिक परिवर्तन विभिन्न सामाजिक समुदायों के उदय के विषय में महत्वपूर्ण बन गए। हाल के दशकों में ऐसे समुदायों के प्रति इतिहासकारों की रुचि बढ़ी है जो सामाजिक हाशिए पर रहे हैं। इससे संभवतः प्राचीन स्रोतों पर पुनर्विचार किया जाएगा और विश्लेषण की नई विधियां विकसित होंगी। चित्र दो दशमलव तेरह में कर्नाटक से प्राप्त एक ताम्रपत्र लेख लगभग छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व से संबंधित है। यह ताम्रपत्र है, इसे आप लोग ध्यान से देख लीजिए। और ताम्रपत्र इसलिए है क्योंकि यह तांबे के फलक पर लिखा गया है और इसमें देखिए जो छल्ला लगा हुआ है यह भी तांबे का है। अब जानते हैं काल रेखा एक के बारे में। इस काल रेखा एक में प्रमुख राजनीतिक और आर्थिक विकास को क्रम रूप से दिखाया गया है। एक नज़र हम लोग इस पर भी डाल लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं धान की रोपाई, गंगा घाटी में नगरीकरण, महाजनपद और आहत सिक्के। इनका समय लगभग 600 से 500 ईसा पूर्व के दौरान की है।
फिर मगध के शासकों की सत्ता पर पकड़ लगभग 500 से 400 ईसा पूर्व के दौरान हुई। 327 से 325 ईस्वी पूर्व के दौरान सिकंदर का भारत पर आक्रमण हुआ। लगभग 321 ईस्वी पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य का राज्यारोहण हुआ। अशोक का शासन दो सौ अड़सठ से 231 ईस्वी पूर्व माना जाता है, लेकिन कुछ विद्वान अशोक के शासन के कार्यकाल को दो सौ बहत्तर से 231 ईस्वी पूर्व के समय को मानते हैं। एक सौ पचासी ईस्वी पूर्व में मौर्य साम्राज्य का अंत हो गया। पश्चिमोत्तर में शक शासन, दक्षिण भारत में चोल, चेर व पांड्य और दक्कन में सातवाहन, इनका कार्यकाल लगभग 200 से 100 ईस्वी पूर्व के दौरान माना जाता है। इसी प्रकार 100 ईस्वी पूर्व से 200 ईस्वी तक के दौरान पश्चिमोत्तर के शक, जो कि मध्य एशिया के लोग थे, इनका शासक रोमन व्यापार और सोने के सिक्के। अठहत्तर ईस्वी में कनिष्क का राज्यारोहण हुआ। सातवाहन और शक शासकों द्वारा भूमिदान के अभिलेखी प्रमाण लगभग 100 से 200 ईस्वी के दौरान के माने जाते हैं। गुप्त शासन का प्रारंभ लगभग 320 ईस्वी में हुआ। तो समुद्रगुप्त का कार्यकाल लगभग 375 से तीन सॉरी 335 से 375 ईस्वी के दौरान माना जाता है। 375 से 415 ईस्वी के दौरान चंद्रगुप्त द्वितीय का कार्यकाल रहा और उधर दक्कन में वाकाटक साम्राज्य का कार्यकाल रहा। कर्नाटक में चालुक्यों का उदय और तमिलनाडु में पल्लवों का उदय लगभग 500 से 600 ईस्वी के दौरान हुआ। कन्नौज के राजा हर्षवर्धन, चीनी यात्री ह्वेनसांग की यात्रा लगभग 606 से छह सौ सैंतालीस ईस्वी के दौरान हुई। लगभग 712 ईस्वी में अरबों की सिंध पर विजय हुई। चलिए अब देखते हैं कालरेखा दो को। इसमें अभिलेख शास्त्र के क्षेत्र में महत्वपूर्ण प्रगति किस प्रकार से हुई, मतलब कि हमारे इतिहासकारों और पुराविदों ने इन अभिलेखों और शिलालेखों को कब खोजना प्रारंभ किया और इनसे जुड़ी जरूरी और जुड़ी हुई संस्थानों का या संगठनों का स्थापना की। सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में बंगाल एशियाटिक सोसाइटी का गठन किया गया। 1810 का दशक कोलिन मैकेंजी ने संस्कृत और तमिल भाषा के 8000 अभिलेख एकत्र किए।
1838 ईस्वी में जेम्स प्रिंसेप द्वारा अशोक के ब्राह्मी अभिलेखों का अर्थ निकाला गया। तो 1877 में अलेक्जेंडर कनिंघम ने अशोक के अभिलेखों के एक अंश को प्रकाशित किया। 1886 में दक्षिण भारत के अभिलेखों के शोध पत्र एपिग्राफिया कर्नाटिका का प्रथम अंक प्रकाशित हुआ। तो 1888 में एपिग्राफिया इंडिका का प्रथम अंक प्रकाशित हुआ। बीसवीं शताब्दी में 1965 से छियासठ के दौरान डीसी सरकार ने Indian epigraphic and Indian epigraphical glossary प्रकाशित की। दोस्तों, इस अध्याय में इतना ही, ये अध्याय समाप्त हुआ। और मैं आप लोगों से यह कहना चाह रहा हूँ कि आप लोग वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर करिए, वो भी हमारे वीडियो को देखें तब तो जानेंगे। और आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर नए हैं तो। चलिए अब मिलते हैं अगले अध्याय में, तब तक के लिए नमस्कार।